आज की वीडियो में आपको शिल्पा शेटी के बारे में बताएंगे वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेला आइकान को प्रेस कर लें जैसे के आप सभी जानते हैं के शिल्पा शेटी उन एक्ट्रेसेस में से शामिल होती है जो सोचल मीडिया पर काफी एक्टिव दिखाई देती हैं और वो सोचल मीडिया के थुरू अपने फैंस के साथ कांटेक्ट में रहती हैं और अपनी लाइब में होने वाली हरेपनिंग के बारे में बताती हैं बट अब ऐसा लगता है कि शिलपा शेटी अपने फेंस के साथ ज्यादा कनेक्ट नहीं रहना चाती और वो ये सोचल मीडिया की लाइब से तंग आ चुकी हैं वो कुछ समय रेस्ट करना चाती है और कुछ समय इस सब से बहुत दूर रहना चाती है लास्ट कुछ समय में शिलपा शेटी की लाइब में बहुत कुछ हुआ उनके हस्बें राज कुंदरा काफी समय जेल रहे और इस दोरान उन्होंने काफी ज्यादा मुश्किल समय गुजारा शिल्पा शेटी उस मुश्किल समय में भी अपने फैंस के साथ जुड़ी रही और वो अपने फैंस को अपने बारे में सब कुछ बताती रही और जो कुछ उनकी लाइब में हो रहा था उस पर भी वो अपने फैंस के साथ कुछ ना कुछ कांटेक्ट में रही और उनको बतात रही किया हो रहा है क्या होना है और क्या ठीक है शिल्पा शेटी जहां अपनी लाइफ के कुछ मूमेंट जरूर शेयर करती हैं वहीं वो कुछ प्राइवेसी भी चाती हैं और वो चाती हैं कि वो अपनी लाइफ को अपने तरीके से कुछ गुजार सके इसलिए अब शिल्पा शिल्पा शेटी ने एक post share किये और उन्होंने ये कहा है कि So bored up the monotony everything looking the same Going up social media till I find a new avatar शिल्पा शेटी अपनी आने वाली किसी project की promotion के लिए ऐसा कर रही है या वो सच में चाती है कि वो कुछ समय relax कर सके और इस social media की भागदोर से दूर रह सके तो ऐसा शिल्पा शेटी बता पाएगी और ये आने वाले समय में पता चल पाएगा कि शिल्पा शेटी वाके ही break rest चाती थी या फिर वो ये सब किसी promotion के लिए कर रही पर शिल्पा शेटी का ये जो भी फेसला है हम उनके साथ हैं आपको शिल्पा शेटी का ये decision केसा लगा हमें comment करके जरूर बताईएगा और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो इस वीडियो को कर दें लाइग और मजीद इसकी update जानने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर दें और bell icon को press कर लें ताके आने वाली वीडियो की notification मिले आपको सबसे पहले